Hello friends, welcome to my channel. तो इस वीडियो में मैं डिस्कशन करूंगा 12 Bipartite का जो सेटलमेंट है, हर एक बैंक में प्रोविज़न करके रखा है, तो कौन सा बैंक कितना प्रोविज़न किया है या नहीं किया है, इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आने वाला हर एक जो Bipartite सेटलमेंट रिलेटेड होगा वो आपको मिलता रहेगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, स्टेट बैंक का पहला बात करते हैं, लार्जेस्ट जो बैंक है स्टेट बैंक। तो स्टेट बैंक का जो यहाँ पे है, SBI to provide for additional 11,000 crore यहाँ पे प्रोविज़न करेगा। एडिशनल जो प्रोविज़न है उसके साथ 11,000 करोड़ प्रोविज़न करेगा। Most banks other than Bank of Baroda and Punjab National Bank का अगर बात करते हैं, ये दो बैंक प्रोविजन नहीं किया है, not made for pension also, but others bank का बात करेंगे तो पेंशन के लिए भी प्रोविजन किया है। State Bank of India will likely make additional provision of 11,000 crore in H2FY, that is the half yearly financial year 24, that is October 2023 से मार्च 2024 का हम बात कर रहे हैं, to meet requirements for the 17% wage hike following the pact signed between the Banks Union and Indian Bank Association. तो स्टेट बैंक का जो एस्टिमेशंस है उस हिसाब से 20,000 करोड़ चाहिए to need to meet 70% wage hike for employees and pensioners. So यहाँ पे नाइन थाउजेंड करोड़ पहले था क्वार्टर टू फाइनेंशियल ईयर 24 में, उसको फिर एडिशनल कर दिया है 11,000 करोड़। तो टोटल 20,000 करोड़ आप सोच सकते हैं, 20,000 करोड़ एलोकेट किया है for pensioner as well as जो एम्प्लॉय अभी काम कर रहे हैं। वहीं पे अगर हम बैंक ऑफ बड़ौदा का बात करेंगे तो Bank of Baroda has made 1320 crore of provisioning taking into account of 18% wage revision. तो बैंक ऑफ बड़ौदा भी अच्छा खासा प्रोविजन यहाँ पे किया है। अगर हम यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का बात करेंगे तो अभी तक उन्होंने जो प्लान किया है टिल सितंबर तक 15% वेज हाइक वो लोग सोचा था, उस बेसिस में 1210 करोड़ का इन्होंने प्रोविज़न किया है और वो स-, हो सकता है 200 करोड़ प्रोविज़न और करना पड़ेगा और कर, करना पड़ेगा to meet the requirement to pay the salary. So friends, hope you like the video. Thank you.